तो हेलो दोस्तों, welcome back to a new video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जो स्मार्ट गागा का एक one of the best version देने वाला हूं, जिसमें आप free fire free fire max game को इजीली विदाउट एनी एरर जो है इसमें प्ले कर पाओगे। इस वीडियो में मैं आपको जो स्मार्ट गागा का एक ऐसा वर्जन देने वाला हूं जिसमें आपको जो एंड्रॉइड सेवन वर्जन मिल जाएगा, जिसमें आप free fire free fire max game and और भी अदर गेम जो है इसमें प्ले कर सकते हो। इसमें आपको जो कोई भी एरर वगैरह देखने को नहीं मिलेगा, आप जो इसमें इजिली FREE FIRE या फिर FREE FIRE मैक्स गेम को प्ले कर सकते हो। तो चलिए फिर इस वीडियो में मैं आपको जो स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आपको जो एमुलेटर को कैसे डाउनलोड करना है एंड इसको कैसे सेटअप करना है, सब कुछ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो आप जो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को स्किप मत करना। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में जो इस वाले स्मार्ट गागा एमुलेटर का लिंक दे दूंगा, आप जो वहां से जाकर के इसे डाउनलोड कर लेना। Now download कर लेने के बाद ये जो एक जिप फाइल होगी तो आप जो पहले इसे अनजिप कर लेना। तो आप इस पर राइट क्लिक करना एंड यहाँ से आप जो इसे एक्सट्रैक्ट हेयर कर लेना। Now after extraction यहाँ पर जो ये स्मार्ट गागा 1.1 नाम से ये फोल्डर आ जाएगा। तो आपको सिंपली इस वाले फोल्डर में चले जाना है एंड यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइटन वाले फोल्डर में जाना है एंड यहाँ पर आपको इंजन वाला फोल्डर मिलेगा, आपको इसमें चले जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड आना है। तो यहाँ पर आपको ये लॉन्चर नाम का इसका एक शॉर्टकट मिल जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर डेस्कटॉप पर इसका एक शॉर्टकट क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पर ये डेस्कटॉप पर जो इसका एक शॉर्टकट आ जाएगा। ना उसके बाद अब आपने क्या करना है कि आपको जो यहाँ पर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करके इसको जो ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर जो ये एमुलेटर ओपन हो जाएगा एंड कुछ इस प्रकार से आपको जो यहाँ पर इस एमुलेटर का इंटरफेस मिल जाएगा। ये जो स्मार्ट गागा का 1.1 वाला वर्जन है जिसमें आप जो FREE FIRE और FREE FIRE मैक्स गेम को इजीली प्ले कर सकते हो। तो जैसे कि देख सकते हो कि यहाँ पर जो है स्मार्ट गागा एमुलेटर ओपन हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है कि मैं आपको जो यहाँ पर सबसे पहले इसका एंड्रॉइड वर्जन चेक करा देता हूँ। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग में जाना है एंड यहाँ पर आप अबाउट फोन में जाओगे तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर आपको ये एंड्रॉइड वर्जन 7.1.2 देखने को मिल जाता है, जिसमें आप इजीली इसमें जो FREE FIRE या फिर FREE FIRE मैक्स गेम को प्ले कर सकते हो। तो अब आपको जो यहाँ पर इसमें इसकी सेटिंग कैसे करनी है वो भी बता देता हूँ। तो इसके लिए आप सेटिंग को ओपन कर लेना एंड यहाँ पर एडवांस में आ जाना एंड उसके बाद यहाँ पर रेजोल्यूशन का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आप अपने पीसी के हिसाब से कोई भी एक रेजोल्यूशन रख सकते हो, या फिर अगर आपके पास लो एंड पीसी है तो आप यहाँ पर सबसे कम रेजोल्यूशन रख लेना। ना उसके बाद सीपीयू कोर में आपको क्या करना है कि टू कोर है तो आप यहाँ पर वन कोर सेलेक्ट कर लेना एंड उसके बाद रैम में आपको यहाँ पर सिंपली दो जीबी रैम को सेलेक्ट कर लेना है। Then उसके बाद रेंडरिंग मोड में आपको इसे डायरेक्ट एक्स पर रहने देना है। Then उसके बाद अब आपको कुछ नहीं करना है, सेव पर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको एमुलेटर को रिबूट कर लेना है ताकि यहाँ पर जो भी सेटिंग आपने की थी वो जो अप्लाई हो जाए। Now emulator restart हो जाने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको जिसमें FREE FIRE गेम को कैसे इंस्टॉल करना है। तो इसमें FREE FIRE गेम को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि आप जो यहाँ पर प्ले स्टोर पर जाकर के यहाँ से जो FREE FIRE या फिर FREE FIRE मैक्स गेम को डाउनलोड कर सकते हो एंड दूसरा तरीका ये है कि अगर आपके पास FREE FIRE गेम की एपीके फाइल पड़ी हुई है तो आप जो इसमें एपीके फाइल को भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो जैसे कि मेरे पास एपीके फाइल पड़ी हुई है तो मैं जो इसमें एपीके फाइल को इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में FREE FIRE गेम की एपीके फाइल का लिंक दे दूंगा, आप जो सिंपली वहां से जाकर के इसे डाउनलोड कर लेना।
Now download कर लेने के बाद अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो ये जो एपीके फाइल होगा आपको जो इसको सिंपली यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। तो यहाँ पर जो एपीके फाइल इंस्टॉल होने लग जाएगा। तो अब आपको जो यहाँ पर वेट करना है, यहाँ पर जो एपीके फाइल इंस्टॉल हो रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है free fire गेम इंस्टॉल हो चुका है। नाउ अब आपको क्या करना है कि आप जो यहाँ पर इजीली free fire गेम को ओपन करके यहाँ पर गेम को प्ले कर सकते हो। इसमें आपको जो कोई भी एरर वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए फिर मैं आपको जो यहाँ पर गेम को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है free fire गेम ओपन हो चुका है एंड यहाँ पर जो है कोई भी एरर वगैरह नहीं आया है। यहाँ पर जो है इजिली गेम ओपन हो चुका है। तो चलिए फिर मैं जो यहाँ पर जल्दी से गेम को ओपन कर लेता हूँ। आप जो यहाँ पर गेम को ओपन कर लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है हमारा free fire गेम ओपन हो चुका है। नाउ अब आपको क्या करना है कि गेम को ओपन कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पर इसकी की मैपिंग भी कर लेनी है। तो इसके लिए आप यहाँ पर सेटिंग में जाना एंड कंट्रोल में जाना और यहाँ से कस्टम एचयूडी को ओपन कर लेना। नाउ उसके बाद यहाँ पर आपको एक की मैपिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करना तो यहाँ पर एक की मैपिंग ओपन हो जाएंगी। एंड इसमें आपको परफेक्ट की मैपिंग पहले से मिल जाती है। तो आप यहाँ पर जैसे मर्जी अपने हिसाब से की मैपिंग रखना चाहते हो आप जो यहाँ पर रख लीजिएगा। एंड यहाँ पर माउस को लॉक अनलॉक करने के लिए आप जो यहाँ पर कंट्रोल बटन का यूज कर सकते हो। एंड जैसे ही आप यहाँ पर की मैपिंग कर लोगे तो यहाँ पर आप सेव पर क्लिक कर देना, तो यहाँ पर जो की मैपिंग सेव हो जाएंगी।
एंड अब आप जो इसमें इजीली गेम को प्ले कर सकते हो, यहाँ पर आपको कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। एंड अगर आपके पीसी में यहाँ पर गेम लैग करता है तो आप सिंपली क्या करना है कि डिस्प्ले में जाना और यहाँ पर आप जो इसे स्मूथ पर गेम को प्ले करना, तो यहाँ पर जो गेम लैग नहीं करेगा। सो चलिए फिर आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।